तो यहाँ पर एक क्वेश्चन है, a compound contain 40% calcium, 12% carbon and 48% oxygen. तो हमें निकालना है इसका Empirical formula. तो सबसे पहला स्टेप होता है, यहाँ पर हमें लिख देना है एलिमेंट, ठीक है। तो पहला एलिमेंट यहाँ पर क्या है देखो, कैल्शियम, अगला है कार्बन और लास्ट है ऑक्सीजन। इसके बाद लिख देंगे इनका परसेंट कंपोजिशन जो दिया हुआ है हमें क्वेश्चन में। जैसे कैल्शियम दिया हुआ है 40%, ठीक है, कार्बन दिया हुआ है यहाँ पर 12% और ऑक्सीजन दिया हुआ है यहाँ पर 48%। इसके बाद लिख देंगे अगले कॉलम में इनका एटॉमिक वेट, जो कि कैल्शियम का हमें पता है एटॉमिक वेट होता है 40, कार्बन का होता है 12 और ऑक्सीजन का होता है 16, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर चौथे कॉलम में हमें निकालना है मोल ऑफ एटम। तो मोल्स ऑफ एटम कैसे निकालते हैं, percent composition upon atomic weight, तो निकल जाएगा एलिमेंट का मोल्स ऑफ एटम। तो यहाँ पर है 40 अपॉन 40, ठीक है, 40 अपॉन 40, तो यहाँ पर आ जाएगा 1। यहाँ पर भी है 12 अपॉन 12, तो यहाँ पर आ जाएगा 1। और लास्ट है 48, इसका परसेंट कंपोजिशन ऑप्शन का 48 डिवाइड बाई 16, तो यहाँ पर आ जाएगा 16 थ्री ज़ा 48, तो आ जाएगा 3, ठीक है। तो मोल्स ऑफ एटम निकल जाएगा percent composition divide by atomic weight, तो 113 आ गया। अब निकालना है रिलेटिव रेशियो। तो रिलेटिव रेशियो निकालने के लिए मोल्स ऑफ एटम में जो सबसे छोटा नंबर होगा उससे सबको डिवाइड कर दो। यहाँ पर 1 है तो हम कर देंगे 1 अपॉन 1, ठीक है, तो 1 आ गया। तो 113 वापस से वही आ गया, ठीक है। तो 1 1 और 3 लिख देंगे, ठीक है। अब हमारा यहाँ पर हम बनाएंगे Empirical formula, तो वो बन जाएगा, हमें सीक्वेंस एलिमेंट लिख देने। पहले एलिमेंट था सी ए, अगला था सी, अगला था ओ। सी ए कितना था 1, लिखेंगे नहीं। सी कितना था 1, वो भी नहीं लिखना चाहिए। और ऑक्सीजन कितना है यहाँ पर देखो 3 आया, तो यहाँ पर ओ थ्री। तो कंपाउंड हमारा था कैल्शियम कार्बोनेट, यानी कि सी ए सी ओ थ्री।